आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स, ऐसी बातें बताने वाली हूँ जिसके बारे में हर कपल्स को आपस में बात करनी चाहिए। इन टॉपिक्स पे बात करने से आपको एक दूसरे के बारे में समझ बढ़ती है, बल्कि आपका रिश्ता भी गहरा होता है, एक दूसरे में लगाव भी बढ़ता है। तो कौन सी है वो बातें, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो कंटिन्यू रहेगा, लेकिन उससे पहले आप सभी लोगों की माइंड की कसरत के लिए एक सवाल। हाथी घोड़ा ऊंट नहीं, खाए न दाना घास, सदा ही धरती पर चले, होए न कभी उदास। सही जवाब देने वालों के नाम मैं हर संडे सुबह आठ बजे फेसबुक पेज और यूट्यूब पर लाइव अनाउंस करती हूँ, तो लाइव जुड़ना बिल्कुल भी ना भूले। अगर आपके रिलेशनशिप में ज्यादा प्रॉब्लम है, आप मुझसे काउंसलिंग करना चाहते हो, one to one phone call पे बात करना चाहते हो, तो आप मेरी कॉल बुक कर सकते हैं। कॉल बुक करने के लिए इंस्टाग्राम या फेसबुक मैसेंजर पे डीएम करें। इसके साथ ही सप्ताह में तीन दिन, मंडे, वेडनेसडे, सैटरडे शाम आठ बजे फेसबुक पेज पर मैं लाइव आती हूँ, तो आप मुझसे लाइव जुड़कर भी अपनी समस्या का समाधान पा सकते हैं। लाइव जुड़ने के लिए स्क्रीन पर फेसबुक आईडी शो हो रही है, आप उसे फॉलो जरूर करें। मैंने एक ई बुक लिखी है, रिश्तों की मार्गदर्शिका, प्यार या वासना, रिलेशनशिप में सब कुछ। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो उस ई बुक को परचेस कर सकते हैं। ई बुक को परचेस करने के लिए लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप यह वीडियो फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो मैसेंजर करके भी लिंक प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं और आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज जो पूछनी है, आपके गोल, आपके पार्टनर के ड्रीम क्या है, उनके सपने क्या है, वो जीवन में क्या करना चाहते हैं। जब वो अपनी बातें आपसे शेयर करेंगे तो उन्हें भी अच्छा लगेगा और आपको भी उनके बारे में जानने का मौका मिलेगा कि वो किस व्यक्तित्व के इंसान है। नंबर टू, उनकी खुशी और दुख के बारे में। आप उनके पास बैठिए, उनके साथ थोड़ा समय बिताइए और उनसे पूछिए कि उनका सबसे दुख भरा समय कौन सा था और वो उससे कैसे बाहर निकले। उनकी जिंदगी में वो पल कब आया था जब वो सबसे ज्यादा खुश थे। और अगर आप ये बातें उनसे करोगे और वो आपसे अपनी बातें शेयर करेंगे तो इन सब चीज़ों से एक चीज़ होती है कि कोई भी व्यक्ति जब अपनी पर्सनल बातें किसी से शेयर करता है, अपनी स्पेशल बातें किसी से शेयर करता है, इसका मतलब ये होता है कि वो आपको स्पेशल समझता है। तो जानकारी तो बढ़ेगी, साथ में एक कनेक्शन बिल्ड होगा, वो व्यक्ति आपसे जुड़ता है, वो एक गहराई महसूस करता है और इससे आपका रिलेशनशिप बहुत मजबूत होता है। नंबर थ्री, जिंदगी में उनका खूबसूरत एहसास क्या था। कभी-कभी ऐसे पल होते हैं जब हम अपने आप में उस पल को बहुत अच्छे से फील कर पाते हैं और हमारी यादों में, हमारी मेमोरी में वो पल सेव हो जाते हैं। तो जब आप उनसे उनके खूबसूरत एहसास के बारे में बात करोगे तो वो अपने पास्ट में डुबकी लगाएंगे और उस सागर से मोती चुन के लाएंगे और आप शेयर करेंगे और आप उसके लिए एक स्पेशल व्यक्ति होते हैं। नंबर फोर, उसका इंटरेस्ट क्या है, उसको कौन सा काम करने में अच्छा लगता है, वो क्या करना चाहता था।
क्या क्या वो करता है। जब आप किसी के इंटरेस्ट के बारे में बात करते हैं ना, तो इंसान दिल खोल कर बात करता है, उसे काफ़ी अच्छा लगता है अपने बारे में किसी को बताना। तो आप उसके इंटरेस्ट के बारे में बात कर सकते हैं। जब आप उससे अपना इंटरेस्ट शेयर करते हो तो वो भी आपसे अपना इंटरेस्ट जरूर शेयर करते हैं। नंबर फाइव, उसकी थॉट प्रोसेस क्या है, इस रिश्ते को लेके आपके बारे में, अपनी ज़िंदगी के बारे में क्या सोचता है वो व्यक्ति, अपनी ज़िंदगी में क्या करना चाहता है, उसकी थॉट प्रोसेस क्या है। तो जब आप इन टॉपिक्स पे उससे बात करते हैं तो उसे काफ़ी अच्छा लगता है। तो इन टॉपिक्स पे बात अपने पार्टनर से ज़रूर करें। बात करने के बाद अपना एक्सपीरियंस हमसे शेयर ज़रूर करें। हाँ, एक बात यहाँ पे आपको मैं बताना चाहूँगी जो आपको ध्यान रखना है कि ये सवाल आपको ऐसे ही नहीं करना है कि हर समय आपको ये सवाल करते रहना है, एक लगातार करना है। इससे तो लगेगा कि आप उनका इंटरव्यू ले रहे हैं। आपको एक टाइम देखना है, एक फ्लो होता है, एक समय होता है जब आपको मौका मिले, जब आप उनके साथ टाइम स्पेंड करें, जब उनके साथ आप कहीं घूमने जाएं, तो जिस सिचुएशन में आप हैं उस सिचुएशन के हिसाब से उनसे बात करें। किस तरह का सवाल आपको उनसे करना चाहिए इस चीज़ का ख्याल रखें। अगर आप इसका ध्यान नहीं रखेंगे तो ये सवाल जो है ना, इसके जवाब कोई मायने नहीं रखेंगे। तो इन सवालों को करने से पहले आपको इन बातों का भी ध्यान रखना बहुत जरूरी है, तभी ये चीजें काम करेंगी। I hope आप ये चीजें समझ पाए होंगे। कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा इसे शेयर करें, क्योंकि आपका एक शेयर किसी की लाइफ में बहुत बड़ा परिवर्तन ला सकता है। रोजाना अगर आप हमारे चैनल पे ऐसे ही वीडियो देखते रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि जब भी कोई वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। वीडियो अगर आप फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें, स्टार देके हमें सपोर्ट जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी लोगों को वीडियो अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।